Hi everyone, welcome to my channel women's style up. Friends, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी साड़ियों के कलेक्शन या फिर हॉल शेयर करने वाली हूँ जो स्पेशली उनके लिए है जिनकी हाइट बहुत ज़्यादा कम है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी भी हाइट बहुत ज़्यादा कम है और आप साड़ी में स्लिम के साथ साथ टॉल भी दिखना चाहती हैं तो ये video आपके लिए helpful हो सकती है। video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। यहाँ पर मैं जितनी भी साड़ियाँ आपको दिखाऊंगी सभी मैंने meesho से परचेज की हैं एंड इन सभी साड़ियों के जो बाइंग कोड है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, क्योंकि meesho के जो प्रोडक्ट होते हैं उनके लिंक्स नहीं होते, कोड होते हैं। तो कोड आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड जो meesho ऐप है उसका डाउनलोडिंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से meesho ऐप डाउनलोड करती हैं या फिर मेरा रेफर कोड यूज़ करती हैं तो आपको फर्स्ट ऑर्डर पे thirty percent up to hundred rupees तक का ऑफ देखने को मिल जाएगा। सो, ज़्यादा बातें ना करते video को स्टार्ट करते हैं। सो, अगर आपकी हाइट बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तो कभी भी साड़ी परचेज करते वक्त आपको तीन बातों को ध्यान रखना है। फर्स्ट, आपकी साड़ी का फैब्रिक। सेकंड, आपकी साड़ी का डिज़ाइन। थर्ड, आपकी साड़ी का कलर। ये तीन बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप अपनी साड़ी को परचेज करती हैं तो आप अपनी लुक में डिफरेंस डेफिनेटली देख पाएंगी। सो, यहाँ पर जो शॉर्ट हाइट्स की गर्ल्स या फिर वुमेंस हैं, इसमें बेसिकली दो टाइप के बॉडी टेक्सचर आ जाते हैं। फर्स्ट, जिनकी हाइट शॉर्ट है एंड वो स्लिम है। सेकंड, जिनकी हाइट शॉर्ट तो है बट वो बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। तो ये दो जो दो टाइप की बॉडी टेक्सचर वाली है, इन्हीं के ऊपर मैंने बेसिकली आज की साड़ी जो मैंने आपके साथ शेयर करने वाली हूँ परचेज कर रखी है। सो फर्स्ट मैं आपको जो साड़ी दिखाने वाली हूँ ये साड़ी स्पेशली उनके लिए है जिनकी हाइट शॉर्ट है एंड जो बहुत ज़्यादा स्लिम है। तो अगर आपकी भी हाइट बहुत ज़्यादा शॉर्ट है और आप स्लिम है तो इस तरह की साड़ी ले सकती हैं। जैसा कि मैंने बताया, साड़ी परचेज करते वक्त आपको तीन बातों को ध्यान में रखना है, साड़ी का फैब्रिक, साड़ी का कलर और साड़ी का डिज़ाइन। तो यहाँ पर जो साड़ी का, अगर आपकी हाइट शॉर्ट है और आप पतली हैं तब आपकी साड़ी का जो फैब्रिक होगा वो सॉफ्ट नहीं होगा। थोड़ा सा आप स्टिफ फैब्रिक लीजिए, थोड़ा सा जो फुली फुली टेक्सचर वाली होती है वैसी फैब्रिक लीजिए। जैसे कि ये है मेरी फर्स्ट साड़ी, इसका जो फैब्रिक है वो टिश्यू सिल्क का है। तो ये साड़ी भी बहुत अच्छी है, अगर आपकी हाइट शॉर्ट है तो आप इसे भी ले सकती हैं, बट ध्यान ये रखना है कि आप स्लिम भी हो, क्योंकि ये जो साड़ी है जो टिश्यू सिल्क होता है ये थोड़ी सी हार्ड सी होती है, मतलब स्टिफ होता है, थोड़ी सी फूली फूली टेक्सचर की हो जाती हैं। तो यहाँ पर ये जो साड़ी है, मैं आपको पहले इस साड़ी के बारे में बता देती हूँ। तो ये देखिए, ये जो साड़ी है ये इसका पल्लू वाला पोर्शन है। तो इस साड़ी का जो बाइंग कोड है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड जो ऐप का लिंक है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकती हैं इस साड़ी में इस तरह से नीचे की तरफ टसल्स लगी हुई हैं एंड यहाँ पर साड़ी का कलर आप देख सकती हैं लाइट कलर मैंने चूज़ किया है। तो अगर आपकी हाइट शॉर्ट है और आप स्लिम है तो आपको लाइट कलर लेना है, थोड़ा सा स्टिफ फैब्रिक लेना है एंड जो डिज़ाइन है वो आपको बहुत ब्रॉड नहीं लेने हैं, थोड़े से इस तरह की प्लेन हो और जिनमें बॉर्डर बहुत चौड़ा ना हो। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका बॉर्डर चौड़ा है बट इसका जो कलर है आप देखिए बॉर्डर से काफ़ी मतलब मिक्स होता हुआ है। जैसे कि ऐसा अगर ये ऊपर का आपका येलो रहता, नीचे का रेड रहता तो भड़कीले कलर होने की वजह से वो डिवाइड हो जाते हैं, बट ये इसके साथ मिक्स हो जा रहा है। तो जब भी आप साड़ी परचेज कीजिए इस बात का ध्यान रखिए कि पूरी साड़ी आपकी एकदम इक्वल सी नज़र आए, ऐसा ना हो कि वो हाफ एंड हाफ डिवाइड होती चली जाए हॉरिजेंटली। तो इस बात का ध्यान रखते हुए आपको लेना है। एंड ये वाला पोर्शन इसका पल्लू है। फैब्रिक की क्वालिटी की बात करूँ बहुत अच्छी है। एंड इसमें बहुत सारे कलर थे, तो आप इसमें कोई भी कलर लेंगी, सभी लाइट कलर ही हैं, तो आप डेफिनेटली कोई भी कलर ट्राई कर सकती हैं। कोड नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ इस तरह से है इसमें डिज़ाइन। और ये साड़ी जो है ना इतनी ज़्यादा शाइन करती है कि आने वाले फेस्टिव सीजन में यहाँ तक कि आप karwachauth में भी इसे ट्राई कर सकती है। बहुत ही खूबसूरत साड़ी है। तो इस तरीके की है ये साड़ी। साड़ी की लेंथ 5.5 मीटर दी गई है। एंड लास्ट में इसका जो ब्लाउज है इस साड़ी में ही अटैच है। तो मैं यही बोलूँगी कि अगर आप स्लिम हो तो इसका ब्लाउज पीस मत रिमूव कीजिएगा, क्योंकि रनिंग ब्लाउज दिया गया जो साड़ी में अटैच है तो बहुत हल्का सा का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा यहाँ ब्लाउज में। मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये है इसका ब्लाउज, आप देख सकती हैं 80 सेंटीमीटर का यहाँ ब्लाउज दिया गया है। थोड़ा सा ये सिल्वर में है और ये थोड़ा सा गोल्डन में साड़ी है। हल्का सा ये जो पल्लू वाला हमारा डिज़ाइन था वैसा आपको यहाँ पर दिया जाता है, बट नीचे की जो डिज़ाइन ही डिज़ाइन दी गई है ना वो बिल्कुल सेम है। तो अगर आप इसे कट नहीं करती हैं ज़्यादा प्लीटें बनेगी, जिससे आपका लुक थोड़ा सा, अगर आप बहुत ज़्यादा स्लिम हो तो वो और अट्रैक्टिव दिखेगा। क्योंकि जो सिल्क की साड़ियाँ होती है इस टाइप की फैब्रिक वाली, इसका जो फैब्रिक है वो टिश्यू सिल्क है। तो अगर आप इसकी चौड़ी चौड़ी प्लीट बनाएंगी तो ही अच्छे से बैठती है। जब आप चौड़ी चौड़ी प्लीट बनाएंगी तो ज़्यादा प्लीट तो आएगी नहीं, इसलिए आप ऐसा कीजिएगा कि इसका ब्लाउज पीस इसमें अटैच ही रहने दीजिएगा, तो आपका लुक और भी ज़्यादा इन्हेंस आपको नज़र आएगा। सो ये है मेरी फर्स्ट साड़ी, बहुत ही अच्छी साड़ी है, अगर आप लेना चाहें तो ले सकती हैं। सो ये जो साड़ी है उनके लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट रहेगी जिनकी हाइट शॉर्ट है और वो स्लिम है। साइड में आपको ट्राई ऑन से पता चल जाएगा कि ये साड़ी का लुक कैसा आएगा, क्योंकि मेरी हाइट भी शॉर्ट है और मैं भी थोड़ी सी स्लिम हूँ, इस वजह से आपको यहाँ पर अंतर जो है देखने को खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि साड़ी वेयर करने के बाद आपका लुक कितना ज़्यादा इन्हेंस हो जाने वाला है इस तरह की साड़ी में। सो, अभी तो हो गई ये जिनकी हाइट शॉर्ट है और जो स्लिम है। अब मैं उनके लिए साड़ी दिखाने वाली हूँ जिनकी हाइट शॉर्ट तो है बट वो बहुत ज़्यादा हेल्दी है, उन्हें किस टाइप की साड़ी और फैब्रिक चूज़ करनी चाहिए। सो, यहाँ पर देखिएगा, ये जो मेरी नेक्स्ट साड़ी है इसका भी बाइंग कोड आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड इसका जो फैब्रिक है वो पोली सिल्क है। जी हाँ दोस्तों, पोली सिल्क का जो फैब्रिक होता है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, आप देख रही हैं। ये जॉर्जेट टाइप से, शिफॉन टाइप से लगती है बट होती नहीं है। तो जिन जो बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और जिनकी हाइट शॉर्ट है उन्हें इस तरह की साड़ी लेनी चाहिए जिसका फैब्रिक थोड़ा सा सॉफ्ट हो एंड जिसके बॉर्डर बहुत ज़्यादा ब्रॉड ना हो, बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग ना हो साड़ी में। तो ये देखिए इसका बॉर्डर भी बहुत सारा बहुत ज़्यादा पतला दिया गया है। एंड सेकंड की इस साड़ी का जो कलर है वो देखिए डार्क है। तो कभी भी अगर आपकी हाइट शॉर्ट है और आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं, आपको थोड़ी सी डार्क कलर की साड़ी लेनी चाहिए, जैसे कि ये साड़ी है। तो ये साड़ी उनके लिए परफेक्ट रहेगी जिनकी हाइट शॉर्ट है और जो बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ इस साड़ी का जो क्वालिटी और मटेरियल है वो कैसा है। अगर आप इस साड़ी को ले लेना चाहती हैं तो ले सकती हैं। फेस्टिव के लिए ये भी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट रहेगी। ट्राई ऑन में आप इसका लुक देख सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आता है। सो अभी मैं आपको साड़ी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके की है ये साड़ी और साड़ी का मटेरियल आप खुद देखिए इतना सॉफ्ट है, इतना सॉफ्ट है कि ये इजली से आपकी बॉडी को हग कर लेती है। इसकी वजह से जो हमारा लुक है थोड़ा सा स्लिम नज़र आता है। एंड क्योंकि हमारी हाइट शॉर्ट है तो हमें थोड़ा डार्क डार्क कलर पहनना चाहिए क्योंकि डार्क कलर से हमारा जो बॉडी है थोड़ी सी कम विजुअल होती है और थोड़ा सा स्लिम सा लुक इफ़ेक्ट आपको नज़र आता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो साड़ी का बॉर्डर है इस तरीके से दिया गया है, पल्लू पे नीचे कट वर्क जो दिया गया है इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है। एम्ब्रॉयडरी की क्वालिटी आप देख सकती हैं काफ़ी अच्छी दी गई है। ये जो आप एम्ब्रॉयडरी देख रही हैं ये वेलवेट के ऊपर पूरा एम्ब्रॉयडरी करके यहाँ पर स्टिच किया गया है एंड साथ में स्टोन भी पेस्ट किए गए हैं। तो ये स्टोन आसानी से नहीं निकलते हैं, बट हाँ अगर आप भिगो कर कोई भी ऐसी साड़ी जिसे, जिसमें स्टोन पेस्ट किए गए हों भिंगा कर रख देंगी तो वो छूट जाती है। इसलिए इन साड़ी को वॉश करते वक्त आपको फटाफट से वॉश करके इन्हें ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए बैक साइड से जो ये बॉर्डर स्टिच किया गया है इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी दी गई है। एंड इस साड़ी का जो क्वालिटी है वो इतनी ज़्यादा अच्छी है कि आप प्लीटें बनाएंगी तो फटाफट से बन भी जाएगी। ऊपर की तरफ पतला सा बॉर्डर है, ये देखिए इस तरीके से पतला सा बॉर्डर है, बट नीचे की तरफ ओवरऑल साड़ी में कट वर्क वाला चौड़ा सा बॉर्डर दिया जाता है। बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं है, आप जैसा कि देख ही पा रही हैं। तो इस तरह की साड़ी परफेक्ट रहेगी और इस फेस्टिव में आप इस तरह की साड़ी ट्राई कर सकती हैं, बहुत ही खूबसूरत है। साड़ी की लेंथ 5.5 मीटर है एंड इसमें बहुत सारे कलर थे, तो आप चेकआउट कर लीजिएगा अगर आपको कोई और कलर लेना हो तो, क्योंकि मैं स्पेशली उनके लिए शेयर कर रही हूँ जिनकी हाइट शॉर्ट है और जो बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। तो अगर आपकी हाइट बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तो आप इस तरह के डार्क डार्क कलर के साड़ी लीजिए और जिनका बॉर्डर थोड़ा सा पतला हो और थोड़ी सी प्लेन हो साड़ी। साड़ी देखने में तो प्लेन है बट इसमें भी आप देखेंगे तो डिज़ाइन बनी हुई है, आप देख रही हैं लाइनिंग लाइनिंग। तो इस तरह की साड़ियों का लुक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आता है और शाइनिंग काफ़ी अच्छी है। तो इस साड़ी की जो यहाँ पर लेंथ दी गई है 5.5 मीटर है। लास्ट में इसका ब्लाउज पीस यहाँ पर अटैच है। ब्लाउज पीस जो है वो टेफ्टा सॉरी टेफ्टा सिल्क का नहीं, कॉटन सिल्क का है। एंड यहाँ पर देखेंगे नीचे की तरफ जैसा पल्लू में पतला वाला जो बॉर्डर था वही बॉर्डर यहाँ पर भी अटैच किया गया है। तो ये आप स्लीव पर लगवा सकती हैं या फिर ब्लाउज के बैक में लगवा सकती हैं। सो ये है मेरी सेकंड साड़ी और इसका भी बाइंग कोड आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साड़ी वेयर करने के बाद कैसी लगती है ट्राई ऑन में आप देख लीजिएगा। सो ये तो हो गई सेकंड साड़ी जो उनके लिए थी जिनकी हाइट शॉर्ट है और जो बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। अब मैं आपको जो अगली साड़ी दिखाऊंगी ना, वो अगर आपकी हाइट शॉर्ट है, आप स्लिम हैं या फिर हेल्दी हैं, दोनों टाइप के बॉडी टेक्सचर इस साड़ी को ले सकती हैं। साड़ी पार्टी वेयर है और बहुत अच्छी है, आने वाले karwachauth और फेस्टिव के लिए काफ़ी परफेक्ट रहेगी। सो यहाँ पर देखिएगा, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, अगर आपको स्लिम लुक चाहिए और थोड़ा सा टॉल दिखना है, आपकी साड़ी का जो फैब्रिक है और डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। सो इसलिए मैंने यहाँ पर बॉर्डर वाली साड़ी ली है। आपको बॉर्डर वाली साड़ी लेनी है, बहुत ही चौड़ा बॉर्डर नहीं लेना। अब आप देख रही हैं ये जो बॉर्डर अभी आप देखेंगी तो ये चौड़ा सा है, तो ये पल्ले में दिया गया है, जो कि आपके बैक साइड में या फिर आप सीधा पहनती हैं तो सामने की तरफ आएगी, तो उससे कोई ख़ास मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि ओवरऑल साड़ी में जो अब बॉर्डर लगा हो वो अच्छे से आपका यहाँ पर बना हो, मतलब पतला हो, बहुत चौड़ा ना हो। तो ये जो साड़ी का फैब्रिक है वो डुपियन सिल्क है। डुपियन सिल्क भी नहीं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, नहीं बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, क्योंकि इसका जो मटेरियल क्वालिटी हो थोड़ा सा थिक होता है, इसलिए आप स्लिम हैं या फिर हेल्दी हैं, दोनों टाइप की बॉडी पे ये इसलिए से जा सकती है। सो ये साड़ी मैं स्पेशली आने वाले फेस्टिव को ध्यान में रखते हुए परचेज की थी। काफ़ी खूबसूरत साड़ी है, बहुत ही भरा हुआ वर्क इसमें आपको मिल जाएगा। कलर इसमें भी बहुत, इसमें दो तीन कलर थे आई थिंक, तो कोड नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैं आपको पल्लू दिखा देती हूँ, इस तरह की डिज़ाइन बनी हुई है। देख रही हैं थ्रेड जरी वर्क के धागों से, रेशम के धागों से एम्ब्रॉयडरी की गई है एंड यहाँ पर स्टोन भी पेस्ट किए गए हैं। देखिए फिनिशिंग बहुत अच्छी है। इस साड़ी का जो प्राइस है वो एट हंड्रेड समथिंग का है। सभी साड़ियों के प्राइस साइड में स्क्रीन पे आप देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएंगे। सो बहुत ही खूबसूरत साड़ी है। पूरी साड़ी में छोटी-छोटी बूटियाँ बनी हुई हैं। तो जैसा मैंने पहले बोला आपको कि बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े प्रिंट ना हो, ब्रॉड बॉर्डर ना हो, तो इस बात का ध्यान में रखते हुए साड़ी लीजिए। तो ये साड़ी बिल्कुल वैसी ही हैवी भी है और इसमें बहुत ब्रॉड बॉर्डर भी नहीं दिया गया है एंड काफ़ी परफेक्ट रहेगी ये आने वाले karwachauth या फिर फेस्टिव सीजन के लिए। यहाँ तक कि आप पार्टी या फिर वेडिंग में भी इसे ट्राई कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत साड़ी है, शाइनिंग आप देख सकती हैं बहुत ही ज़्यादा है इसमें। साड़ी की लेंथ जो है वो 5.5 मीटर दी गई है एंड इसी में इसका ब्लाउज पीस अटैच है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ओवरऑल साड़ी में आप देख रही हैं नीचे की तरफ पूरा भरा हुआ वर्क मिलता है। ट्राई ऑन में आपको क्लियर हो जाएगा साड़ी वेयर करने के बाद कैसी दिख रही थी। एंड यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ इस तरह से चौड़ा सा बॉर्डर दिया गया ब्लाउज में। तो इस ब्लाउज का जो फैब्रिक है वो कॉटन सिल्क है एंड यहाँ पर देखिए इस तरह से बॉर्डर दिया गया चौड़ा सा। तो इसे आप बैक में लगा सकती हैं या फिर अपने स्लीव में लगा सकती हैं। सो, ये साड़ी भी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, जिनकी हाइट शॉर्ट है वो ये साड़ी को परचेज कर सकती हैं। सो, ये है मेरी नेक्स्ट साड़ी, आप देख सकती हैं ये बांधनी प्रिंट की साड़ी है। इसका जो फैब्रिक है वो जॉर्जेट का है, डेली वेयर के लिए परफेक्ट रहेगी। बस मुझे इसमें एक प्रॉब्लम लगी कि जब मैंने इसे ओपन किया तो थोड़ी सी मुझे ओल्ड सी दिख रही थी, बट इस साड़ी का जो फैब्रिक है बहुत अच्छा है और डिज़ाइन भी आप देख ही सकती हैं काफ़ी अच्छा दिया गया है। डेली वेयर के लिए परफेक्ट है क्योंकि इसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा मैंने पे नहीं किया था, थ्री हंड्रेड समथिंग का है। स्क्रीन पे सभी साड़ियों के प्राइस दिख जाएंगे आपको। सो, ये वाला पोर्शन इसका पल्लू है हमारा, आप देख सकती हैं पूरा इस तरह की डिज़ाइन बनी हुई प्रिंट है ये पूरा, और बांधनी का डिज़ाइन है, जो बांधनी वर्क होता है वो तो काफ़ी अच्छा लगता है इन सब का लुक हमेशा। तो यहाँ पर नीचे की तरफ ग्रीन कलर का चौड़ा सा बॉर्डर है, रेड मरून कलर की साड़ी है, ऊपर की तरफ भी आपको बॉर्डर दिया जाता है।
इस तरह की ओवरऑल साड़ी है। साड़ी की लेंथ 5.5 मीटर है एंड इसका जो ब्लाउज पीस है यहाँ पर देखिए लास्ट में अटैच मिलता है इस तरीके का ग्रीन कलर का। तो ये साड़ी है मेरी काफ़ी कम प्राइस में है तो प्राइस के अकॉर्डिंग ये साड़ी भी काफ़ी अच्छी है। अगर आप इसे भी लेना चाहें तो ले सकती हैं। कोड आपको साइड में दिख जाएंगे। इसके अलावा मैंने <laughs> कुछ डेली वेयर के लिए जैसे साड़ी ऑर्डर की, ऐसे मैंने एक ड्रेस भी ऑर्डर किया जो बहुत अच्छा रिसीव हुआ है, तो मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। ये है maxi dress एक, आप देख सकती हैं। इसे मैंने एक्स्ट्रा स्मॉल साइज़ में ऑर्डर कर लिया था क्योंकि हर बार मैं एस साइज़ ऑर्डर करती थी वो मुझे लूज हो जाती थी। ये भी एक्स्ट्रा स्मॉल साइज़ मंगा लिया, बट ये मुझे इतनी ज़्यादा टाइट हो रही है जैसे किसी बच्चे की ये ड्रेस हो। फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि मैं इसकी जो ट्राई ऑन है साइड में लगा सकूँ। यहाँ पर आप देखिए इस तरह की स्ट्रेप दी गई है और इसका जो फैब्रिक मेंशन किया गया था रेयॉन है, बट ये एक्चुअली में रेयॉन नहीं है क्योंकि मैं भी जानती हूँ कि रेयॉन फैब्रिक थोड़ी सी कॉटन टाइप की होती है, बट इसका जो फैब्रिक है वो क्रैप का है। इस तरीके से देखिए फ्लेयर काफ़ी अच्छा दिया गया है। कलर इसमें इसमें भी बहुत सारे थे, मैंने इसे यहाँ पे मजेंडा कलर में ऑर्डर किया, आप देख सकती हैं। इस तरीके का है, इसका फ्लेयर बहुत अच्छा दिया गया है। ऊपर की तरफ यहाँ पर आप देखेंगे तो ये स्ट्रेचेबल है क्योंकि यहाँ पर जो ये डिज़ाइनिंग दी गई है ना, ये वाली इस तरीके की देखिए यहाँ पर लास्टिक लगी हुई है पतली पतली सी, जिसकी वजह से स्ट्रेच होती है। तो वैसे तो ये आ जाएगी बट काफ़ी ज़्यादा टाइट होती है, तो मुझे बहुत उबन होती है इस तरह की ड्रेस में जो बहुत ज़्यादा टाइट हो, इसलिए मैं इसे एक्सचेंज करने वाली हूँ। बट मटेरियल क्वालिटी सब कुछ बहुत अच्छा है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सियर्ड है। जिन लोगों को इस तरह की ड्रेस नहीं पसंद है, ज़्यादा बॉडी शो हो, तो आप इसके साथ मैं एक और चीज़ आपको दिखा देती हूँ। सो नेक्स्ट है ये पोंचो, आप देख सकती हैं बहुत ही खूबसूरत है। इसमें भी बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। मैंने इसे रेड कलर में ऑर्डर किया है। इस पर ब्लैक कलर की एम्ब्रॉयडरी है, गोल्डन कलर की भी एम्ब्रॉयडरी वाली अवेलेबल थी, बट मैंने ब्लैक कलर की ली है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो फैब्रिक है वो नेट का है एंड इस पर जो एम्ब्रॉयडरी की गई है ना वो कट मोती दाने एंड पोत मोती की एम्ब्रॉयडरी की गई है। शाइनिंग आप देख सकती हैं एंड एम्ब्रॉयडरी की जो फिनिशिंग है वो भी आप देख सकती हैं, बहुत ही अच्छी दी गई है। तो इसका जो प्राइस है वो साइड में मैं स्क्रीनशॉट पे लगा दूंगी, I think साढ़े तीन सौ या तीन सौ की है ये। तो इसके साथ मैंने इस maxi dress के साथ इसको जब वेयर किया था तो बहुत ही अच्छा लुक आ रहा था। अगर आप बाहर जा रही हो घर में तो ऐसे हम लोग स्टेप वाला वेयर कर लेते हैं, बट कई लोग ऐसे होते हैं बाहर अनकंफर्टेबल फील करते हैं। तो ऐसे में आप इस तरह का पोंचो अगर ऊपर से डाल लेती हैं, लुक काफ़ी अच्छा भी आएगा और आपको अनकंफर्टेबल भी फील नहीं होगा। तो इस ड्रेस के साथ या फिर ऐसे किसी ड्रेस के साथ आप इस तरह का पोंचो ले सकती हैं, बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है। सो, ये था आज का मेरा शॉपिंग हॉल video जो specially short height girls and womens के ऊपर मैंने बनाया था। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने इसके लिए रिक्वेस्ट की थी। सो, अगर video आपके लिए helpful रही हो और ये कलेक्शन आपको पसंद आया हो तो video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह की और video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कोई भी रिक्वेस्टेड video या सुझाव कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा। एंड जिनको नहीं पता है meesho से किस तरह से ऑर्डर करना है या फिर रीसेल, तो उनके लिए video के एंड में मैं छोटी सी क्लिप लगा रही हूँ, वो देख कर ईजी से सीख सकती हैं। एंड मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली video में, तब तक के लिए keep smiling, take care, bye.
So so, यहाँ पर सबसे पहले हमने meesho ऐप को डाउनलोड कर लिया है। अब meesho ऐप का जो डाउनलोडिंग लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से डाउनलोड करके इस तरीके से जब ओपन करेंगी तो meesho का होम पेज आपके सामने इस तरह से खुल जाएगा। अब जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, meesho के प्रोडक्ट के कोड होते हैं, लिंक्स नहीं होते हैं। तो कोड को सर्च करने के लिए ऊपर सर्च बार में आपको उस कोड को टाइप करना है। जैसे आप टाइप करके उस कोड को सर्च करेंगी आपके सामने वो प्रोडक्ट ओपन हो जाएगा। तो देखिए मैंने एक ड्रेस को यहाँ पे ओपन कर लिया है। इसके बाद इस ड्रेस को हम एक बार क्लिक कर कर फिर से खोलेंगे और यहाँ पर आपको अपना साइज़ सेलेक्ट करना है। मैंने अपना एस साइज़ देखिए सेलेक्ट किया है। इसके बाद देखिएगा अब हम ऐड टू कार्ट करेंगे। अब वो प्रोडक्ट हमारे कार्ट में चला जाएगा तो वहाँ से हम क्लिक करके यहाँ पर देखिए पेमेंट मेथड में आएंगे। यहाँ पर आपको कैश ऑन डिलीवरी या फिर आप प्रीपेड पर भी ले सकती हैं। फ़ोन पे, एटीएम सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल आपको मिल जाएगा। अब देखिएगा यहाँ पर अगर आप खुद के लिए परचेज कर रही हो तो जो प्रोडक्ट का प्राइस हो आप वहीं यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। बट अगर आप रीसेल कर रही हो तो आप उसमें 150 अपना मार्जिन रखकर यहाँ पर उस प्रोडक्ट को आपको परचेज करना है। जिस भी एड्रेस पे आपको इसे प्रोडक्ट को सेल करना आप उस एड्रेस पे यहाँ पर परचेज करेंगे। तो मैं खुद के लिए परचेज कर रही हूँ तो मैंने यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पे जब क्लिक किया तो इस तरीके से आप फर्स्ट टाइम ऑर्डर प्लेस करेंगी, आपके सामने एक फॉर्म खुलेगा जहाँ पर आपको एड्रेस और बाकी सारी डिटेल फिल करनी होगी। सो यहाँ पर देखिए मैंने अपनी सारी डिटेल फिल करके कंटिन्यू किया है और यहाँ पर प्लेस ऑर्डर का ऑप्शन आया है। अभी देखिए मैंने यहाँ पर फर्स्ट टाइम ऑर्डर किया है तो मुझे हंड्रेड रुपीज़ का ऑफ मिला है। तो अगर आप भी मेरे दिए हुए लिंक से meesho ऐप डाउनलोड करेंगे तो आपको फर्स्ट ऑर्डर पे हंड्रेड रुपीज़ का ऑफ मिल जाएगा। सो यहाँ पर देखिए हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। इस तरीके से आप इजीली से ऑर्डर कर सकती हैं। अब अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है, इन कैटलॉग को शेयर करके आपको रीसेल करना है तो इसके लिए आप जो भी प्रोडक्ट को आपको रीसेल करना है उसे ओपन करेंगी। उसके कैटलॉग को जब भी आप ओपन करेंगी तो आपको शेयर का एक ऑप्शन दिखेगा, जैसे अभी दिख रहा है। तो मैं उस पर क्लिक करूँगी तो इसके बाद से देखिए आपके सामने व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, आप जहाँ भी चाहे शेयर करके इनके कैटलॉग को और रीसेल कर सकती हैं। सो इस तरह से ज़ीरो इन्वेस्टमेंट किए बिना आप खुद से अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकती हैं।